नमस्कार दोस्तो आजगा हमारा टोपिक के राजस्तां के पर्मुक वाद्दे अंतर दोस्तो पिछले वीडियो में हमने कुछ पर्मुक वाद्दे अंतर पढ़ लिये थे और बच्चे विडियो में कम्प्लिट करने की कौशिश करेंगे आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पे स्लेक्ट कर लिजी ताकि आने वाली वीडियो की नोटिक्रेशन सब्सक्राइब आपको मिलेगा चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वी इस प्रकार है जो हम अभी देखने वाले हैं सबसे पहला वाद्धियंतर आता है सहनाई सहनाई क्या है दोस्तों यह सुषिर वाद्धियंतरों में सर्वस्ट्रेश्ट वाद्धियंतर है क्या है दोस्तों सर्वस्ट्रेश्ट वाद्धियंतर किन में सुषिर वाद्धियंत जहां जहां डोरिकतें दोस्तों आगे आगे बढ़ते हैं अगला है बांकिया यह पितलगा बनावा किसका बनावा होता है जो एक दार्मिक वाध है और दोस्तो दार्मिक वाधदी इंत्र ओब भाक salah जो पिठलगा बना हुआ होता है जिसका प्रियोग लंगा गाय करते हैं कौन करते हैं दोस्तों लंगा गायक जो कि गायक है ठीक है अगला है मसक यह यंतर सेले नूमा जैसा होता है कैसा होता है दोस्तों सेले नूमा जैसा ठीक है अच्छे से याद रखना एकजामे कुछा जा सकता है अगला है नेड यह मस्तक जैसा होता है कैसा होता है दोस्तों मस्तक जैसा कैसा मस्तक जैसा जेसल मेर का करना ब्हाय परशिद नेडवादक है। क्या है दोस्तों नेडवादक क्न करना। ठीक है अगला है नागफणीी। नागफणीी पित्थल से बना हुआ सपिलाखार का हुटा है। सकता है जो सर्फिलाकार का परना हुआ पित्थल का होता है आध यह लिया सतारा जो एक्दा में पूचा जा चुका है और आगे वी पूचा जा सकता है कौन सा दो? बांसूरी अलगोजा वे सेनाई का मिस्रित रूप है दोस्तों ये क्यूशनी तो बनता है एक्जाम में बार बार बांसूरी अलगोजा वे सेनाई का मिस्रित रूप कौन सा वाद देंतर है जी हाँ दोस्तो एक उसने एक्जाम में बार-बार पुचा जा चुका है और आगे भी पूचा जा सकता है तो अच्छे स्याज रखना बासुरी अलगोजा वे सेनाई का मिश्रित रूप जो है वो सतारा कहलता है ठीक है दोस्तों ठीक है चलिए बढ़ते हैं आगे अगला है संक यह एक जन्तु का अंडा है कौन सा संक जो समुंदर में उत्पन होता है कहां पे होता है दोस्तों समुंदर में कौन सा संक और क्या है यह जन्तु का अंडा ठीक है बढ़े आगे चलिए रखते हैं अगला अगला है पूंगी या बीन इससे कालवेलिया सपेरे साप को पकड़ते समय बजाते हैं कौन बजाते हैं दोस्तों कालवेलिया और सपेरे जो कि शाप को पकड़ते टाइम इसका यूज़ करते हैं इसका कूंगी या बीन का ठीक है दोबेलिया या सपेरे या पकर्टेसमी का यूज करते हैं इनको बजाते हैं, ठीक है अगला है मोरचंग क्या है ये? मोरचंग खोटों के बेच रखकर बजाये जाने वाला वाद फ़िए जाने वाला को मोरचंग जूज हर्प भी कहते हैं क्या कहते हैं दोस्तों किसको कोट ओटों के बीच में रकर बजाया जाता है तक ठीक दोस्तों अच्छे से चैद रखना एक्जाम में पुझा जासकता है अगे लिए आगे बढ़ते हैं अगला है harmonium ये भी most important है दोस्तो एक्जाम में पुछा जा सकता है बहुत ही most important है यहां सी question बन सकता है एलिए देखते हैं इसके बारे में महमुद दौलपुरी का समध्य और ये किसं हैं दोस्तों किसका महमुद दौलपुरी का ठीक है जेपुर कराने के उस्ताद अलादिया खान के पंडित गोविंद राव सामबे शिश्य थे क्या थे शिश्य थे गोविंद राव सामबे जिन्होंने हार्मोनियम बजाने में कुरान तिल्या दी थी कौन से वद्द राव सामबे शिश्य थे उस्ताद अलादिया खान के उन्होंने किसमे पुक्रान तिल्या दी थी हार्मोनियम बजाने में ठीक है बढ़ें आगे चलिए याद रखना दोस्तो पंडित शिव कुमार सरमा का सम्मंद संतूरवादे इंतर से हैं किसे हैं संतूरवादे इंतर से किसका पंडित शिव कुमार सरमा का ठीक है दोस्तो तो पंडित जसराज का सम्मंद डागर गराने से हैं किसे हैं पंडित जसराज का सम्मंद डागर गराने से हैं ठीक है और पंडित पुर्षो तमदास परशिद पकवाजवादक से है क्या थे पकवाजवादक कौन पुर्षो तमदास ठीक है दोस्तों बढ़े आगे अब आगे आज़ता है अउनद या तालवद्दे यंतर ठीक है दोस्तों अउनद या तालवद्दे यंतर पस्वों के चमड़े से निर्मित वाद्दे यंतर जिसको चोट माणने से सहुरों की उत्पती होती है उन्हें अवनत या साल वाद्दे यंतर कहते हैं पस्वों की चम्डी शे निर्मित जो भी वद्दे यंतर है उनको चोट मानने पर जब सुरों की उत्पती होती है ना उन्हें अवनद या साल वद्दे यंतर कहते हैं नौबद वद्दे यंतर पराचीन काल में युद के समय वर्तमान में मंदिरों में बजाया जाता है कब बजाया जाता है दोस्तो नौबद को यह एक अर्ध अंडाकार कुंडी जो बैसों की खाल से हैं मंड कर चमडे की डोरियों शेक्तस कर लकडी के डंडों से बजाया जान तो चलिए अगला देखते हैं कौन सा है मादल दोस्तो अगला है मादल ठीक है राजस्तान का एक मातर ऐसा लोक वादे अंदर जिसकी डोटी में तनाव के लिए पकावज की तरह लकडी के गुट के डाले जाते हैं किसकी तरह दोस्तो पकावज की तरह लकडी के गुट के डा किसके संकर और पारवति का वाधियंत्र महना जाता हैं जिस सते हैं अधिकतर गवरी निर्से विवाय 점 in गराम देवालियों में बजया जाता है कब बजया जाता है यह अधिवासी बिल्लों एम गराशियों का प्रमुक वाधियंत्र कौन सा है दोस्तो मादल ठीक है अधिवाशी भीलों एम गराशियों का परमुक वाद्य इंतर है और इसका निर्माण मिठीशे होता है दोस्तो संकर और पारवद्दी का वाद्य इंतर माना जाता है ठीक है अच्छे से याद रखना तो बढ़ें आगे चलिए देखते हैं सब्सक्र साथ भीलों मांगलिग वाद्य इंत से और लिडाक स Ubhari कि ही आकार का अउङन धाकर्ण में सब्सक्रान बढ़ें ऊक्छे सारशावी दोस्तों ईह क्यों सने पारावाद्य पूश्त है प्रसिद नगारवाद्यजाम में आसकता है पूश्त कर के पक्षे नगाड़ावादक, राम किसन, ठीक है दोस्तों अच्छे से याद रिखना, नगाड़ावादक है, ठीक है सलिए बढ़ते हैं आगे, डेखते हैं अगला, देखते हैं अगला, अब आजाता है जोना आज दोस्तों, ये सब सेwriting, प्राचीन वे दिया दोल, कौन सा है मांगलिक इसकी आकरती अश्ट बुजाकार है जो डपके समान होती है इसके समान होती है दोस्तो डपके समान होती है और इसकी आकरती अश्ट बुजाकार है ठीक है इसकी गेरागी ठीक है बढ़े आगे अगला है तासा इसकी आकरती परतनुमा होती है किसके जेशी होती है दोस्तो परतनुमा ठीक है जिसका परियोग सरवादिक मुस्लिम समुदाय के लोग साजिया वै मोहरम के समय करते है ठीक है दोस्तो इसका परियोग कप करते है दोस्तो सरवादिक मुस्लिम समुदाय के लोग करते है ताजिया और मोहरम के अवसर पर ठीक ह किसका तासा का ठीक आगया समझ में अच्छे जे बढ़े आगे तलिए देखते हैं अगला अगला है डंबरू यह चिवका वादे इंतर है किसका है चिवका कौन सा डंबरू जिसका सरवादिक परियोग मदारी करते हैं जो खेल दिखाने वाले होते हैं न दोस्तों वो करते है डंबरू का परियोग मदारी सरवादिक करते हैं और यह चिवका वादे इंतर है तो दोसा इसकी आकरती नगाडे जेशी होती है किसके जेशी होती है नगाड जेशी कौन सा है दोसा ठीक है दोस्तो अब ये कंप्लीट हो चुके है अपने अब मोस्ट इंपोर्टेंट कुशन देखते हैं वीडियो को लाश तक देखने के बाद में कुशन करने की कोशिस कर रहे हैं ताकि एक्जाम में जो भी कुशन बने या आशे हैं वो हमारा किसी भी तरहेंशी गलत ना हो सके है ठीक है देखते हैं फर्ष्ट कुशन दोस्तों अभी अभी में ने तीन बार बोलके आपको बताया था और ये भी बोला था कि एक्जाम में आ सकता है अच्छे स्याद रखना तो ठीक है जल्दी से आंसर दीजे दोस्तों क्या संख है मोरचंग है सतारा है या हार्मोनियम है तो आपको भी पताया अभी अभी पढ़ा है तो इसका उप्शन नमबर तीन से होने वाला है सतारा ठीक है बढ़े आगे अच्छा लगा क्यूस्तों करके आपको अगला है महमुद दोलपूरी का समंद किस वाद ये अंतर से है ये भी अभी अभी पढ़ा है ठीक है इसका उप्शन नमबर एक सही होने वाला है महमुद दोलपूरी का समंद हार्मोनियम से है ठीक है दोस्तों बढ़े आगे अच्छे से समझ में आ रहा है आपको कमेंट करके बताते ना तुश्यर वाद येंत्रों में सरवस रेष्ट वाद येंत्र है कौन सा है दोस्तों सरवस रेष्ट वाद येंत्र कौन सा है तो अभी अभी पढ़ा है इसका अंसर दीजिए जल्दिशे इसका उप्स नंबर एक से होने वाला है तुसीर वाद्दे इंतरों में सर्वस्ट वाद्दे इंतर है ठीक है दोस्तों बढ़ें आगे उतली अगला कुशन देखते हैं फीतल से बना सरफिलाकार कौन सा वाद्द इंतर होता है यह भी कुशन मैंने आपको बोला था कि इंपोर्टेंट कुशन एक्जाम में भी आ सकता है और यहां पर आपको देखने को मिल गया कि तल से बना सरफिलाकार कौन सा वाद्दे इंतर है जल्दिशे अंसर दीजिए नागपणी सेनाई सारफी या मसक तो इसका जल्दिशे अंसर दीजिए मादल, नोबत, नगाड़ा, दोल, जल्दिशे बताईए तो दोस्तों इसका उप्सन नमबर एक से होने वाला है इसका आंसर होगा मादल संकर पारवति का वाद्दे इंतर है वो है मादल ठीक है दोस्तों इसकी के साथ आज कामरा यह वीडियो क कैसा लगा कमेंट करके जुरूर बताना और नेक्स्ट टोपिक के बारे में भी बता जाना ताकि उसी पर मैं वीडियो बना की लेकर आँगा आपके लिए थैंक्यू दोस्तों वीडियो लाश्ट तक देखने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में